नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhya Times. Madhya Pradesh में बोर्ड परीक्षाएं चल रही हैं। नकल विहीन परीक्षाओं के लिए बोर्ड ने कई सुरक्षा इंतजाम किए हैं, लेकिन इस बीच नकल नहीं कराने पर केंद्राध्यक्ष को जान से मारने की धमकी देने का मामला सामने आया है। शासकीय बालक उच्चतर माध्यमिक विद्यालय चांद एग्जाम सेंटर के केंद्राध्यक्ष ने आरोप लगाया है कि एक शख्स ने उन पर नकल कराने के लिए दबाव डाला है। इतना ही नहीं, एग्जाम सेंटर पर पहुंचकर उन्हें नकल नहीं कराने पर जान से मारने की धमकी भी दी गई है। आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है। इस मामले में शासकीय बालक उच्चतर माध्यमिक विद्यालय चांद के केंद्राध्यक्ष संजय नागले ने इसकी शिकायत पुलिस के अलावा माध्यमिक शिक्षा मंडल सचिव और जिला प्रशासन के अधिकारियों को कर दी है। केंद्राध्यक्ष संजय नागले ने बताया कि 16 फरवरी को शासकीय बालक उच्चतर माध्यमिक विद्यालय चांद गुमगांव निवासी रामकुमार दीक्षित ने आकर धमकाया और केंद्र में नकल नहीं करने, करने देने पर जान से मारने की धमकी दी है। इस मामले में पुलिस ने आरोपी रामकुमार दीक्षित के खिलाफ अपराध के तहत मामला दर्ज कर लिया है। शिकायतकर्ता संजय नागले ने पुलिस को की गई शिकायत में बताया कि शासकीय एमएलबी स्कूल छिंदवाड़ा में उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद पर हैं। mp बोर्ड की परीक्षा में उन्हें शासकीय बालक उच्चतर माध्यमिक विद्यालय चांद में केंद्राध्यक्ष बनाया गया है। 16 फरवरी को केंद्र में सुबह आठ बजकर पैंतीस मिनट से आठ बजकर पचास मिनट के आसपास स्कूल के मुख्य गेट पर गुमगांव निवासी रामकुमार दीक्षित ने नकल कराने का दबाव बनाते हुए जान से मारने की धमकी दी थी। पुलिस को दी गई शिकायत के अनुसार इस दौरान आरोपी ने अपशब्द और अभद्र व्यवहार भी किया। इतना ही नहीं, परीक्षा कार्य में व्यवधान डालते हुए खुद को भाजपा नेता बता रहा था। जिस दौरान यह घटना हो रही थी उस दौरान स्कूल स्टाफ और कलेक्टर प्रतिनिधि भी उपस्थित रहे। केंद्राध्यक्ष के शिकायत पर आरोपी रामकुमार दीक्षित पर धारा चार सौ बावन, तीन सौ तिरपन, पाँच सौ छह और Madhya Pradesh मान्यता प्राप्त परीक्षाएं अधिनियम उन्नीस सौ सैंतीस के तहत मामला दर्ज किया गया है। केंद्राध्यक्ष ने इसकी शिकायत सचिव माध्यमिक शिक्षा मंडल सचिव को भी की है। केंद्र अध्यक्ष संजय नागले ने बताया कि जिस केंद्र में वह केंद्र अध्यक्ष बने हैं वहां धमकी देने वाले आरोपी रामकुमार दीक्षित की बेटी भी पेपर दे रही थी। रामकुमार दीक्षित ने कहा कि तुम स्कूल में नकल नहीं करने दे रहे हो, खासकर मेरे बच्चों को ज्यादा डिस्टर्ब कर रहे हो। अगर तुमने नकल नहीं कराई तो मैं जान से मार दूंगा। इस मामले में आरोपी रामकुमार सिंह दीक्षित का कहना है कि उनका किसी भी तरह से केंद्र अध्यक्ष के साथ कोई विवाद नहीं हुआ है। उन्होंने बताया कि इस परीक्षा केंद्र में उनकी बेटी भी बायोलॉजी का पेपर दे रही थी। वहीं बच्चों को सही समय पर पानी नहीं मिल पा रहा था, जिसे लेकर उन्होंने केंद्र अध्यक्ष से व्यवस्था बनाने की बात कही थी। उन्होंने कहा कि मैं भाजपा का कार्यकर्ता हूं, मुझ पर लगाए गए सारे आरोप निराधार हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।